नमस्कार दोस्तों, मैं हूं बिट्टू कुमार और मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, सुबह साढ़े दस से साढ़े चार बजे तक वितरण करने का समय तय, नियुक्ति पत्र देने के लिए तय किए गए दस स्थल, अठारह प्रखंडों के अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र आज से। ये हम आपको बिहार से यानी कि नालन्दा का अपडेट दे रहे हैं। सबसे अधिक अस्थमा में बना है नियुक्ति पत्र केंद्र, एक से बहत्तर नवयुवक शिक्षकों को मिल सकती है नौकरी। बाईस ऐसे अभ्यर्थी जिनके खिलाफ विभाग को मिली है शिकायत। जिला शिक्षा पदाधिकारी का कार्यालय, श्रम भवन इस्लामपुर आदि जगहों पर तय किया गया है चयन स्थल। नाराज शिक्षक अभ्यर्थियों ने डीओ को घेरा। जिला शिक्षा कार्यालय में मंगलवार को डीओ केशव प्रसाद को घेराव करते ज्वाइनिंग लेटर नहीं दिए जाने से नाराज अभ्यर्थी। शिक्षक नियोजन में अनियमितता की जांच, फिटनेस मेडिकल फिटनेस के लिए घूस लेते video viral. दिन में हाथ में खुलेआम देसी शराब ले जाने का वीडियो हुआ वायरल। अभ्यर्थियों का आरोप, सीएस कार्यालय में 200 से 500 में बनता है मेडिकल सर्टिफिकेट। शिक्षक व बीपीएससी अभ्यर्थियों का मांगा जा रहा मेडिकल, जुट रही है भीड़। तो पूरा डिटेल इस वीडियो में आपको हम बताने वाले हैं। ये सारा खबर नालन्दा जिला का है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए आए हैं और अभी तक आपने मेरा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन कर लीजिए प्रेस, ताकि बिहार शिक्षक नियोजन से रिलेटेड कोई भी बड़ी खबर बड़ी अपडेट आए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे और उस वीडियो का आप लाभ उठा सकें। जिले के करीब डेढ़ हजार शिक्षक शिक्षक अभ्यर्थियों के लिए बुधवार का दिन जीवन भर के लिए यादगार होगा। सुबह से ही घरों में मिठाइयाँ बंटनी शुरू हो जाएगी। हर ओर उत्साह का माहौल होगा क्योंकि उन्हें शिक्षक पद पर नियुक्ति की जाएगी। हालांकि एक सौ बहत्तर अभ्यर्थी ऐसे भी हैं जिन्हें ज्वाइनिंग लेटर अभी नहीं दिया जाएगा क्योंकि उनके प्रमाण पत्रों की जांच चल रही है। अगर प्रमाण पत्र सही रहा तो बाद में ज्वाइन कराया जाएगा, वरना फर्जी सर्टिफिकेट रहने पर उन्हें जेल की हवा खानी होगी। डीओ केशव प्रसाद डीओ केशव प्रसाद ने बताया कि जिले के 18 प्रखंडों के अभ्यर्थियों को 10 अलग अलग स्थानों पर नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। इसके लिए सुबह साढ़े दस से साढ़े चार बजे तक वितरण करने का समय तय हुआ है। शिक्षक नियोजन में प्रथम, द्वितीय व तृतीय चक्र के बाद चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र वितरण किया जाना है, लेकिन एक सौ बहत्तर अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्रों की जांच में गड़बड़ी की आशंका जताई गई है। इस कारण इस निर्धारित तिथि को उन्हें प्रमाण पत्र नहीं दिया जाएगा। डीओ ने बताया कि जिले में शिक्षक नियोजन के लिए जितने अभ्यर्थियों का चयन हुआ था उन सभी के मैट्रिक, इंटर, स्नातक, ट्रेनिंग सर्टिफिकेट के साथ ही बीटेट और सीटेट के प्रमाण पत्रों का सत्यापन किया गया। उसके बाद विभाग ने उपलब्ध कराई गई सीडी, वेबसाइट व पत्र से मिलान किया तो उनमें 150 से 150 ऐसे अभ्यर्थी निकले जिनका प्रमाण पत्र या तो गलत है या संदेह के घेरे में है। साथ ही 22 ऐसे अभ्यर्थी हैं जिनके खिलाफ तृतीय चक्र के नियोजन के दौरान विभाग को शिकायत मिली है। उनके प्रमाण पत्रों की भी गहनता से जांच की जा रही है। ऐसे सभी चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र देने पर फिलहाल रोक लगा दी गई है। शेखपुरा में 279 शिक्षकों को आज मिलेगा नियुक्ति पत्र। शेखपुरा प्राइमरी एवं मिडिल स्कूलों के चयनित 279 शिक्षकों को नियुक्ति पत्र बुधवार को दिया जाएगा। छठे चरण में शिक्षकों नियोजन प्रक्रिया में कुल 640 शिक्षकों का नियोजन करने का लक्ष्य है, लेकिन तीन सौ इकसठ सीटें खाली रह गई हैं। डीओ रंजीत पासवान ने बताया कि बुधवार को शेखपुरा प्रखंड के डाइट केंद्र घाटकोसुम्बा, अरियारी, शेखोपुरा सराय, चेवाड़ा और बरबीघा प्रखंडों में चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं सबसे अधिक अस्थामा में बना है नियुक्ति पत्र केंद्र। अस्थावा प्रखंड परिसर में अस्थामा, सरमेरा, कतरीसराय और नूरसराय के अभ्यर्थियों को जमावड़ा लगेगा। यहाँ शिक्षकों को नियुक्ति पत्र देने के साथ ही स्कूल चयन भी होगा। बीओ अरविंद कुमार ने बताया कि नियुक्ति पत्र देने के लिए सारी तैयारी कर ली गई है। उन्होंने बताया कि अस्थामा प्रखंड में पहली से पाँचवीं के बीस और छठी से आठवीं आठवीं के उन्नीस अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र दिया जाएगा, जबकि कतरी साहब प्रखंड में पहली से पाँचवीं के सात और छठी से आठवीं के दस अभ्यर्थी हैं। इसी प्रकार नूरसराय के कुल बयालीस अभ्यर्थियों को प्रमाण पत्र दिया जाएगा। यहाँ देख सकते हैं श्रम भवन इस्लामपुर आदि जगहों पर तय किया गया है चयन स्थल। प्रखंड नियोजन इकाई बिहार शरीफ, गिरियक व बिंद के अभ्यर्थियों को बिहार शरीफ के प्रखंड कार्यालय स्थित श्रम भवन इस्लामपुर और एकंगर सराय का किसान प्रशिक्षण भवन इस्लामपुर में। इसी प्रकार अस्थामा बीआरसी भवन में कत्ती सराय का प्रखंड कार्यालय अस्थामा, नूर सराय का अस्थामा बीआरसी में और सरमेरा व प्रखंड का कार्यालय अस्थामा नियुक्ति पत्र वितरण किया जाएगा। इसके अलावा नगर नौसा, चंडी, हरनौत, थरथरी का नगर नौसा के मध्य विद्यालय लोधीपुर उस्माना में, में किराय परसुरा, हिलसा, परवलपुरा, परवलपुर के खिस्ता ज्योति स्कूल, जबकि राजगीर, सिलाव और बेन प्रखंड कार्यालय राजगीर में नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। हिलसा में कुल इक्यावन को मिलेगा नियुक्ति पत्र। विभागीय अधिकारियों ने बताया कि हिलसा नगर परिषद में कुल इक्यावन शिक्षक अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। इसमें पहली से पांचवीं तक के इकतालीस और छठी से आठवीं के दस अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। इस खबर को भी देख लेते हैं क्यों अभ्यर्थी सब नाराज हैं। नाराज शिक्षक अभ्यर्थियों ने डीओ को घेरा। शिक्षक पद के लिए बुधवार को मिलने वाली नियुक्ति पद पर ले, लेकर जिले में एक और खुशी की लहर है तो दूसरी ओर गुस्से का तूफान। गुस्से की पहली झलक मंगलवार को दिखाई दी गई। हुआ यूं कि जैसे ही पता चला कि करीब पौने दो सौ शिक्षक अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र नहीं दिया जाएगा, इस खबर के बाद दर्जनों अभ्यर्थी जिला शिक्षा कार्यालय पहुंच गए और डीओ का घेराव कर लिया। इतना ही नहीं, अनेकों अभ्यर्थी उनके वाहन के सामने आकर खड़े हो गए। अभ्यर्थियों का कहना था कि बताए हमारा कसूर क्या है, आखिर बिना कसूर के क्यों हमारे जीवन से खिलवाड़ किया जा रहा है, आखिर हमारा दोष बताए बिना क्यों ज्वाइनिंग रोकी गई। इस मामले को गंभीरता से लेते हुए डीओ केशव प्रसाद ने संबंधित अधिकारियों को आदेश दिया कि आज ही ऐसे अभ्यर्थी जिनको नियुक्ति पत्र नहीं दिया जाएगा के नाम और कारण के साथ एनआईसी पर अपलोड कर दे ताकि उन्हें कारण पता चल जाए। इधर अभ्यर्थियों का कहना था कि ये सब कुछ एक साजिश के तहत किया जा रहा है। अगर बुधवार को हम लोगों को नियुक्ति पत्र नहीं दिया गया तो फिर हम लोग को दो बड़ा नुकसान होगा। पहला यह कि हम जूनियर शिक्षक हो जाएंगे और दूसरे के सारे अच्छे स्कूल भर जाएंगे। हमारे प्रमाण पत्रों को गलत कहकर ज्वाइनिंग लेटर देने से रोका गया, लेकिन अगर सब कुछ सही रहा तो फिर विभाग हमारी क्या मदद करेगी। यहाँ भी देख सकते हैं शिक्षक नियोजन में अनियमितता की जांच। डीएम के आदेश पर थरथरी प्रखंड के छरियारी बुजुर्ग पंचायत में शिक्षक नियोजन में अनियमितता की जांच की गई। डीआरडीए निदेशक किशन कुमार ने मामले की जांच कर डीएम शशांक शुभंकर को रिपोर्ट सौंप दी है। उन्होंने बताया कि रिपोर्ट में कहा गया है कि चयनित किए गए अभ्यर्थी की प्रथम सूची में नाम है परंतु दूसरी कैटेगरी में है, लेकिन चयन प्रक्रिया के दौरान उपलब्ध कराए गए वीडियो के आधार पर कहा जा सकता है कि चयन प्रक्रिया में अनियमितता बरती है। उन्होंने यह भी बताया कि प्रखंड द्वारा उपलब्ध कराए गए वीडियो में परिवादी अपने बुलाए गए क्रमांक पर ससमय उपस्थित हुए और उन्हें बैठक रूम में जाने का निर्देश किया गया और रूम में एंट्री भी हुई, परंतु उनकी उपस्थिति पंजी में नाम दर्ज नहीं है, जो कि इस तथ्य को दर्शाता है कि उनका हस्ताक्षर करने से रोक दिया गया। साथ ही ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में काउंसलिंग में उपस्थित हुए अभ्यर्थी को वीडियो में उद्घोषित नीचे क्रमांक के वक्त ही बैठक रूम के अंदर में देखा गया, जबकि उसका क्रमांक ऊपर है, जो दर्शाता है कि चयनित किया हुआ अभ्यर्थी अपने क्रमांक की उद्घोषणा के पहले ही बैठक रूम में थे। यहाँ देख सकते हैं मेडिकल फिटनेस के लिए घूस लेते video viral. इस खबर को भी विस्तार से देख लेते हैं। सदर अस्पताल के सीएस कार्यालय में मेडिकल सर्टिफिकेट बनाने के लिए चढ़ावा देना पड़ता है। वहीं मेडिकल बनाने के लिए एक अभ्यर्थी से पैसे लेते कर्मी का सोशल मीडिया पर वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है। वीडियो में साफ दिख रहा है कि एक कर्मी आवेदन के साथ रुपए ले रहा है। वीडियो में कई लोगों से पैसे लेने देने को लेकर नोकझोंक भी हो रही है। कर्मी इसके लिए 500 से कम नहीं लेने की बात कर रहा है। वायरल वीडियो में कर्मी महिला अभ्यर्थी के हाथों से 200 रुपये का नोट लेते दिख रहा है। तेईस फरवरी से शिक्षक नियोजन व बीपीएससी अभ्यर्थियों से नियुक्ति के समय मेडिकल फिटनेस की मांग की गई है। इसे लेकर सदर अस्पताल में अभ्यर्थियों की भीड़ जुट रही है। इस भीड़ का फायदा उठाकर कर्मी अवैध वसूली में लगे हैं, लेकिन फिटनेस बनाने आए अभ्यर्थी नीतीश कुमार, रेखा कुमारी, अजय कुमार, मनोज गुप्ता व अन्य बताया कि सारी प्रक्रिया पूरी होने के बाद जब सीएस कार्यालय में आवेदन जमा करने गए तो उनसे सात सौ रुपये की मांग की गई। जब उन्हें पैसा देने से इनकार किया गया तो उनके आवेदन को फेंक दिया गया। इनका आरोप है कि पैसे ले रहा कर्मी पैसे को ऊपर के अधिकारियों व कर्मियों को तक बांटे जाने की बात कह रहा है। दिन में हाथ में खुलेआम देसी शराब ले जाने का video हुआ वायरल। ये अलग खबर है, इसको देख लेते हैं। मेडिकल सर्टिफिकेट बनाने के लिए कर्मचारियों द्वारा अभ्यर्थियों से पैसा वसूलने के मामले की जांच की जाएगी। जांच कर दोषी कर्मियों पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। डॉक्टर सुनील कुमार सीएस के द्वारा यह स्टेटमेंट दिया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं, सीएस कार्यालय में मेडिकल बनाने के लिए पैसे लेता सदर अस्पताल का कर्मी। अभ्यर्थियों का आरोप, सीएस कार्यालय में 200 से 500 में बनता है मेडिकल सर्टिफिकेट। शिक्षक व बीपीएससी अभ्यर्थियों का मांगा जा रहा है मेडिकल, जुट रही है भीड़। तो ये सारा अपडेट हमने आपको दिया दोस्तों, और भी कुछ अपडेट आएगा तो वो अपडेट के साथ हम फिर हाजिर होंगे। धन्यवाद दोस्तों।